हेलो फ्रेंड्स, welcome, स्वागत है आपके अपने चैनल Rajiv competitive classes में। आइए दोस्तों, आज हम जो लेके आए वो लेके आए रासायनिक धातु एवं उनके यौगिक। जी हाँ दोस्तों, धातु से जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं उससे इसमें प्रश्न लेके आए हैं। चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगी वीडियो को लाइक करेगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करेगा। चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपका यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन जो है लिखा हुआ है कि शुद्ध सोना होता है, शुद्ध सोना होता है तो ये आपका 24 कैरेट का होता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है दोस्तों, आपका यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि सोना, सोना को कठोर बनाने के लिए उसमें मिलाया जाता है, तो आपको क्या मिलाया जाता है सोना को कठोर बनाने के लिए? तो आपको मिलाया जाता है यहाँ पर तांबा मिलाया जाता है। जी हाँ, जो सोना होता है अगर उसको हम कठोर बनाना चाहें तो उसमें तांबा मिलाया जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि लिखा हुआ है कि क्विक, यहाँ पर लिखा हुआ है क्विक सिल्वर के नाम से जाना जाता है, क्विक सिल्वर के नाम से जाना जाता है, तो ये आपका पारा जाना जाता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि पारा, पारा निकाला जाता है, तो पारा कहाँ से निकाला जाता है? सीनेवार से निकाला जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि पारे, पारे का प्रयोग तापमापी यंत्रों में किया जाता है क्योंकि इसकी विशेषता है, विशेषता उच्च संचालन शक्ति, राइट आंसर इसका। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि होलमार्क, होलमार्क का चिन्ह उत्पादों पर लगाया जाता है, तो ये आपका स्वर्ण के आभूषण पर, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि बेवकूफ़ों, बेवकूफ़ों का सोना के नाम से जाना जाता है, बेवकूफ़ों का सोना के नाम से जाना जाता है, तो ये क्या बात हुई? तो इसका क्या आंसर होगा? पाइराइट्स, बेवकूफ़ों का सोना के नाम से जाना जाता है, तो वो आपका पाइराइट्स को जाना जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि सिंदूर, सिंदूर का रासायनिक सूत्र है, सिंदूर तो आप समझते हैं ना, तो सिंदूर का रासायनिक सूत्र है क्या है? एच जी एस, सिंदूर का रासायनिक सूत्र है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि सामान्य, क्या लिखा हुआ है, सामान्य ट्यूबलाइट्स में गैस भरी रहती है, तो आपका आर्गन के साथ मरकरी के वेपर मिले होते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि लिखा हुआ है यहाँ पर फ्लू, फ्लूरोसेंट ट्यूब में सर्वाधिक सामान्य रूप से प्रयुक्त होने वाला पदार्थ है, तो ये आपका मरकरी और आर्गन पदार्थ है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, ठीक है दोस्तों, तो ये मैं आपको बता रहा हूँ आपका अलेवन क्वेश्चन, तो इसमें धातु अधातु इससे भी क्वेश्चन है, तो इसमें पहले धातु को क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, फिर अधातु क्वेश्चन भी है, उससे भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं, तो उसको भी हम देखेंगे। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि पारे को किस धातु के पात्र में रखा जाता है, तो ये आपका लोहा, लोहा धातु के पात्र में रखा जाता है, ठीक है, लोहा, लोहा जानते हैं ना, लोहा धातु एक। फिर यहाँ पर लिखा हुआ है कि सीसा, सीसा लेड या सीसा या लेड, लेड का निष्कर्षण किस आयसक से किया जाता है, तो ये आपका किससे किया जाता है? तो ये आपका गैलना से किया जाता है, गैलना से, ठीक है दोस्तों। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि लिखा हुआ है वाहनों, वाहनों में पेट्रोल के जलने से वायु को प्रदूषण करती है, तो ये आपका लेड करती है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि लिखा हुआ है संचायक, संचायक बैटरियों में धातु का प्रयोग किया जाता है, तो ये आपका सीसा का प्रयोग किया जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लेड, लेड ऑक्साइड का व्यापारिक नाम है, तो ये आपका क्या है? लिथार्ज नाम है उसका। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भविष्य, भविष्य की धातु कहा जाता है, भविष्य की धातु कहा जाता है, तो ये आपका टाइटेनियम को कहा जाता है, भविष्य की धातु। फिर आपका क्वेश्चन है कि कैडमियम, कैडमियम प्रदूषण संबंधित है, तो ये आपका इटाई, इटाई से संबंधित है, इटाई से इटाई संबंधित है। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सफ़ेद स्वर्ण के नाम, के नाम से जाना जाता है, सफ़ेद स्वर्ण के नाम से, नाम से जाना जाता है, तो ये आपका प्लेटिनम जाना जाता है सफ़ेद स्वर्ण के नाम से। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लिखा हुआ है इलेक्ट्रिक बल्ब में फिलामेंट बना होता है, तो ये आपका टंगस्टन बना होता है। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि एडम, एडम उत्प्रेरक, एडम उत्प्रेरक के नाम से जाना जाता है, तो ये आपका प्लेटिन जाना जाता है। अब आपका अधातु का हम क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व करते हैं। क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन कि सफेद स्वर्ण कहा जाता है, तो ये आपका धातु से क्वेश्चन है। सफेद स्वर्ण कहा जाता है तो किसे कहा जाता है? प्लेटिनम को कहा जाता है। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि कौन सी धातु, कौन सी धातु अचालक की भांति ट्रांजिस्टर के रूप में प्रयुक्त होती है, तो ये आपका जर्मेनियम प्रयुक्त होती है। क्या होती है? इसका राइट आंसर होगा जर्मेनियम, ठीक है, यहाँ पर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया हुआ है कि लिखा हुआ है किस, किस रेडियोधर्मी तत्व के भारत में विशाल भंडार है, तो ये आपका थोरियम का विशाल भंडार है, ठीक है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है दोस्तों, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हैलोजन, हैलोजन से सबसे अधिक अभिक्रिया करता है, तो ये आपका क्लोरीन करता है। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कार्बन के दो अपरूप हैं, तो कार्बन के दो अपरूप हैं हीरा और ग्रेफाइट। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि लिखा हुआ है दोस्तों कि हीमो, हीमोग्लोबिन में उपस्थित धातु है, तो ये आपका लोहा। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि वायुमान, वायुमान के निर्माण में धातु उपयुक्त होती है, तो ये आपका प्लेटिनम धातु उपयुक्त होती है। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पीतल, पीतल में धातु होता है, तो ये आपका तांबा और जस्ता होता है। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लिखा हुआ है धातु जो जल के साथ अभिक्रिया करके ऑक्सीजन गैस पैदा करती है, तो ये आपका इसका आंसर हो जाएगा कैडमियम। ठीक है, यानी धातु जो जल के साथ अभिक्रिया करके ऑक्सीजन पैदा करती है तो आपका कैडी कैडमियम धातु। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्टील में कार्बन का प्रतिशत होता है, तो ये आपका कितना होता है, 0.1 से 1.5 प्रतिशत होता है। तो दोस्तों आज का हमारा यही टॉपिक था। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।